तो दोस्तो जैसा कि आपने थमने पर देखा कि हम लोग आज algebra के बारे में बात करने वाल हैं और मैं उसमें आपको एक ऐसी questions के बारे में रूबरू कराने वाला हूँ जो आपके exam में बार-बार देखने को मिलता है और सबसे पहले start करने से पहले कहूंगा दोस्तों कि अगर आपने चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया पहली बार आप आये हैं तो हमाज चैनल को जल्द सब्सक्राइब कर लिए यहाँ पर हम लाते हैं daily daily new videos जो सीले सिदे आपके exam से later होती है तो ज्यादा time नहीं लोगा चलिए start करते हैं देखे प्रश्ण आपके सामने दिख रहा होगा कि x square plus 1 minus 5x equal to 0 दिया रहता है तो x plus 1 by x का value आपसे पूछा जाता है तो देखे यह देखने में थोड़ा tough लगता है लेकिन एगदम easy होता है क्या करना होता हम दो कि सबसे पहले हम क्या करेंगे दीगे जो questions होते हैं उसको हम लोग इस रूप में करने की कोशिज करेंगे तो देखे करना कुछ नहीं होता है बस आपको दोनों तरफ क्या करना होता कि x से divide करना है देखे मैंने यहाँ पर लिख दिया कि both side dividing by x ठीक है x से हम लोगों ने दोन तरफ divide किया तो आप आप देखे कि x square को हम लोग divide करेंगे तो यहाँ पर x बचेगा और 1 को हम divide करेंगे तो 1 by x हो जागा जिस तरह से आपका प्रश्ण पूछा जा रहा था उस तरह से आपका आ गया x plus 1 by x minus 5 equal to 0 अब आपको simply क्या करना है कि right side में बस 5 को भेज़ दीजी आपका जो पूछा जा रहा था वो आ गया यह तो थोड़ा simple था एकदम easy था अब बात करते हैं कि अगर हम से square पूछ लिया जाए क्या करेंगे तो चलिए देख लेते हैं इसी प्रकार के next जो प्रश्ण है उसको देख लेते हैं ठीक है देखें दूसरा प्रश्ण मैंने बस आपके लिए लेकर आया हूँ उसी type से द दोनों तरफ हम लोग x से divide करेंगे यह आपको हमेसा करना होगा ठीक है या फिर q पूछे या फिर 4 पूछे जो भी पूछे आपको यही करना होगा देखिए हम लगी हाँ पर x से divide किया तो क्या होगा x हो जागा माइनस 4 हो जागा और फिर अगर 1 by x हो जागा ठीक है और रा देखिए आपको पता होगा या फिर आपको मैं एक सिंपल सा ट्रिक बताता हूं देखिए क्या अगर स्क्वाइर जभी भी आपसे पूछा जाए कि x प्लस 1 by x आपको दिया रहे कोई भी वैलू दिया हो ठीक है यहाँ पर माल लीजे कि 4 दिया है मैं यहाँ पर 6 पर बताता है कि अगर हम ठीक उसी तरह करेंगे क्या हमारे यह दिया है और हमसे पूछा जा रहेNow लेकिन यह ट्रीम नहीं दोस्तों बस यह simple सी चीज है जो हम लोगों ने किया है आपको पता होगा कि हम लोग यह बताता हूं आपको यह मैं कैसे कर रहा हूं देखिए आपको पता होगा कि x x 1 plus 1 by x equal to 4 दिया है अगर हम दोनों तरफ गर square कर देते हैं बोर्ट साइड plus 1 by x square हो जाएगा और minus 2 होगा और equal to sorry plus 2 होगा और equal to आपका 16 हो जाएगा अब आप देखिए कि x square plus 1 by x square है और plus 2 है अगर right side में इसको बेता हो तो minus 2 हो जाएगा और यह खतम हो जाएगा तो आपका 14 आएगा वही चीज़ आएगा देखिए यह formula होता है मैंने आपको directly बता दिया ताकि इतना आपको जंजट ना करना पड़े तो आप बस simple सा करना क्या है जब भी आपको इस तरह से दिखें और आपको square पुछा जाए तो किजिए क्या कि इसका square करकर minus 2 कर दीजिए आपका right answer आएगा बिल्कुल भी सही आएगा ठीक है तो दोस्तों उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होग आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी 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 ह